आज हम शादी वाले आलू बनाएंगे, इसके लिए मैंने ये पोटेटो लिए हुए हैं, टू लार्ज साइज के, ये बॉइल है, ये दो टमाटर की प्यूरी ली हुए है, ये मैंने मसालो में यहां पे ये तेश पता लिया हुआ है, ये वन टी स्पून इसमें घी है, ये खड़े गरम मसाले हैं, एक दाल चीन, चार पाच काली मिर्च, एक लोंग एक लाइची, दो सूखी मिर्ची हैं इसमें, अद्रक है, हाफ टी स्पून जीरा है और कसूरी मिर्ची है, और ये तेश पता है, सूखे मसाले में मैंने यहां पे लिया हुआ है, ये वन टी स्प यहां पे कश्मीरी लाल मिर्चली हुई है यह बहुत अच्छा देती है और हाफ टीस्पून मैंने नॉमली मिर्चली हुई है गरम मसाला पाउडर धनिया पाउडर है 1-1 टीस्पून 1-5 हींग ली हुई है और यह हल्दी है 1-4 टीस्पून और सॉल्ट अकॉर्डिंग स्पून सलसों का ओल डाला है आप कोई भी रिफाइन डाल सकते हैं इसके बाद मैं इसमें जो हमने एक टीस्पून घी लिया था वह इसमें डाल देंगे घी बहुत ही अच्छा रिच फ्लेवर देता है यह घी भी मेल्ट हो गया है हमारा अब हम इसमें यह जो हमारे तेश पत्ता यह लाल मिर्च थोड़ी सी कसूरी मेती यहां डालेंगे थोड़ी लास्ट में डालेंगे यह हमारे खड़े मसाले इससे बहुत अच्छा यूनिक फ्लेवर आएगा इसमें यह जरू डालिए आप यह डालने के बाद इसमें जीरा और अद्रक एट करेंगे इसको हमें बस 30 सेकेंड करना है यह जैसे ही क्रैक होने लगे हम अपनी लाल मिर्च और बाकी मसाले यहीं आइट करेंगे हींग भी यहीं डालना है और यह हल्दी यह हमारे मसाले अच्छे से हो गए हैं इसे हमें चलाना नहीं है बल्कुल भी इसलिए हम यहां पे टमैटो पूरी अट करतेंगे और अच्छा सा हमारा यह टमैटो भूंच के ऑइल छोड़ देंगे जब तक हम इसे पकाएंगे इसे ढख देते हैं इसे पांस से साथ मिनिट लगेंगे यह देखे हमारी सब्जी ने यह मसालो ने ऑइल अच्छे से छोड़ दिया है अब मैंने यह पोटेटो उसको हाथ से ऐसे स्क्रमबर कर लिया है यह मोटे मोटे ऐसे रपली चौप अच्छे लगते हैं अब इसको भी हम मसाले में थोड़ा सा एक दिर मिनिट भूंच इसके बाद हम इसे पानी आड़ करेंगे और सौल यह आलू भी अच्छे से भूल चुके हैं अब इसमें हम पानी आड़ करेंगे यहां फ्रेंड्स ज्यादा पानी आड़ करना है थोड़े सी थिक कंसिस्टेंसी की अच्छी लगती है मैं यहां पर छोटा सा टेप दे रही हूं यहां पर आप गरम पानी आड़ करिए है क्योंकि इससे एक तो ऑईल जल्दी ऊपर आ जाता है सज्जी का दिखती अच्छी है और टेस्ट में भी बहुत अच्छी लगती है यह बहुत सिंपल टिप्स है लेकिन आप ट्राइ करेंगे तो अच्छा लगेगा आप तो यह देखें मैंने इता पानी आड़ किया है इसे थोड़ा सा पानी और एड़ करेंगे इसे हम पाँच मिनट और पानी बॉइल होने तक इसे पकाएंगे फिर सब्सक्राइगे सब्जी बनके रेड़ी है इसी कंसिस्टेंसी ऐसी ही गाड़ी अच्छी लगती है इसी टाइट से बस लास्ट में अब हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला पाउर्टर डालेंगे सॉल्ट डाल देंगे और थोड़ी सी कसूरी मैथी हाथ से ऐसे दबाके डाल देंगे यह बहुत ही टेस्टी बनी है बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है इससे इसे अच्छे से मिला कर हम एक सर्विंग डिश में निकाल लेंगे यह देखिए हमारे सर्विंग बॉल में सर्व कर लिया है अगर आपको मेरी रेस्पी पसंद आए तो प्लीज मेरा चैनल सिस्क्राइब करिया लाइक का बटन प्रेस करिया प्लीज यह रेस्पी जरूर ट्राय करिया बहुत ही टेस्टी है थैंक यू